ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें गनेश उस्व और महरम लस्दीख है ऐसे में मुम्रा पुलिस ने अपनी कमर कस ली है आने वाले तेवहारों को लेकर मुम्रा पुलिस स्टेशन में कल एक मीटिंग रखे गई थी जिसमें अगनी सामंदल, टीमसी, ट्राफिक बिजली बिभाग के अधिकारी मौजूद थे इसके अलामा शहर के और भी कई प्रतिश्ठित लोग मौजूद थे जिनमें खास कर इन तेवहारों में ट्राफिक जाम ना हो गनपती और महरम के जुलूस के दावरान एक तरफ के रास्ते खुले रहेंगे जिसमें आबा गमन के तकलीफ ना हो बिजली भी तेवहार के दर्मियान ना कटे इस पर भी चर्चा हुई साथ ही सीनियर इस्पेक्टर मदुकर कड ने इस चहर में किसी तरह के अफ़गाहों पर ध्यान ना देने को कहा है अगर कोई भी ब्यक्ति गनेश पंडाल या ताजिया के चौक पर संधिक्द नजर आए या फिर कोई महौल खराब करने की कोशिश करे तो इसकी सूचना ततकाल पुलिस को दे साथ ही सोशल मीडिया पर भी पुलिस की नजर बनी रहेगी कोई भी ब्यक्ति आपति जनक या फिर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाली टिपनी की तो उस पर कानूनी कारवाई की जाएगी मुम्बरा पुलिस स्टेशन के वरिश पुलिस नवीच्छं मधुकर कर्ड ने आने वाले तेवारों को बारे में क्या जानकारी दी है पुलिस स्टेशन में जो कल रखे गए थी मेटिंग वो किस लिए रखे गए थी धिनlış एक तारिक से लेकर दस तरिक तक नौरम तganoर है भार्म इसके तारिक बारा तरिक तक गंपती का त्योर है उसमें पीस कमिटी की मीटिंग हमने बुलाहा था लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है उसके बारे में सुषना दी हूई उसमें वाटर डिपार्मेंट था, एमसिविक डिपार्मेंट, T.M.C के डिपार्मेंट, फायर प्रिगर के डिपार्मेंट वो सब लोग आये हुए थे प्रोसेशन निकरने वाले उसके बारे में ट्राफिक विबाग भी हम साथ में ले रहे यानि तेवारों को लेकर मुंबरा पुलिस सजब हो चुकी है, किसी भी तरह से कोई भी कानून हाथ में लिया तो बक्षा नहीं जाएगा सोशल मीडिया पर तो नजर बनी ही रहेगी, मगर शहर में पुलिस का भी भारी बंदोबस्त रहेगा तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहेगे, प्रहार टाइमिज